फाइनेंस एक्ट 2023 के अंदर एक नया सेक्शन बना 194 BA, जिसके अंदर ये मेंशन किया गया कि ऑनलाइन गेम के ऊपर 1 अप्रैल 2023 से 30% का टीडीएस उनकी नेट विनिंग पर कटेगा। और इस नेट विनिंग की कैलकुलेशन कैसे होगी ये 22 मई 2023 को इनकम टैक्स के रूल नंबर 133 में बताया गया है। और ये आपके लिए भी समझना बहुत जरूरी है कि पूरे साल भर में जो गेमिंग कंपनियों ने आपसे टीडीएस काटा है, जब आप अपनी आईटीआर भरोगे तो आप उस टीडीएस का रिफंड ले पाओगे या नहीं ले पाओगे, क्योंकि पूरे साल भर आपने अपनी हर नेट विनिंग के ऊपर गेमिंग कंपनियों को टीडीएस का अमाउंट दिया है। वो 150 रुपए भी हो सकता है, 500 हजार रुपए भी हो सकता है, जितनी आपकी विनिंग हो उसके ऊपर आप अमाउंट देते आए हो और ये अमाउंट हो सकता है कि लाखों रुपए में आपका बन गया हो। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूं कि उस टीडीएस का आपने क्या करना है और अपनी गेमिंग इनकम को आईटीआर में किस तरह से शो करना है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, बिना स्किप करे पूरा इसे देखिएगा अगर आप कोई सा भी ऑनलाइन रियल मनी का गेम खेलते हो। और साथ में मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो ताकि ऐसे इंपॉर्टेंट अपडेट आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। तो इनकम टैक्स का रूल 133 जो नेट विनिंग की कैलकुलेशन बताता है वो बहुत ही सिंपल है, A minus B plus C. A क्या है, यहाँ पर जो भी आपने विड्रॉल करी है वो ए है, और बी क्या है, जो भी आपने डिपॉजिट किए हैं उस गेमिंग कंपनी के अंदर वो सारा आपका बी है। और 1 अप्रैल 2023 को जो आपका ओपनिंग बैलेंस आपकी गेमिंग एप्लीकेशन के वॉलेट में था वो सी है। तो फार्मूला बना A minus B plus C. तो सपोज करो एक फाइनेंशियल ईयर के अंदर आपने 1 लाख रुपए की विड्रॉल करी तो आपका ए हो गया 1 लाख रुपए, और पूरे साल भर में आपने मान लो 70,000 रुपए के डिपॉजिट कराए तो आपका बी हो गया 70,000 रुपए। और 1 अप्रैल 2023 को आपका ओपनिंग बैलेंस था 10,000 रुपए, तो वो आपका सी हो गया, यानी कि 10,000 रुपए आपके पास बैलेंस था 1 अप्रैल को, 70,000 आपने पूरे साल में जमा कराए, यानी कि बी प्लस सी टोटल आपके 80,000 रुपए जमा हुए। और आपने 1 लाख रुपए की विड्रॉल करी, यानी कि आपका जो नेट विनिंग हुआ वो 1 लाख माइनस अस्सी हजार, बीस हजार रुपए हुआ। तो आपका जो टीडीएस बनता है वो 20,000 रुपए के ऊपर 30% यानी कि 6,000 रुपए बनता है। यहां तक एज ए प्लेयर मुझे कोई कंप्लेन नहीं होनी चाहिए, क्योंकि पूरे साल भर में अगर मैंने कुछ नेट विनिंग करी है और उसके ऊपर गवर्नमेंट टैक्स ले रही है तो टैक्स देना अच्छी बात है अगर आपको प्रॉफिट हो रहा है तो। लेकिन मेरी प्रॉब्लम यहां पर स्टार्ट होती है कि सपोज करो मैं एक रमी प्लेटफॉर्म मैजिक रमी के अंदर रमी खेलता हूं और पूरे साल भर में वहां पर मैंने 50,000 रुपए की नेट विनिंग करी और उन्होंने उस पर मेरा 30% का टीडीएस यानी कि 15,000 रुपए काट लिए। लेकिन साथ ही साथ मैं dream11 पे भी खेलता हूं और वहां पर मेरा पूरे साल भर में 20,000 रुपए का लॉस हुआ। साथ ही साथ मैं विंजो में भी खेलता हूं, वहां पर मेरा पूरे साल भर में 30,000 रुपए का लॉस हुआ। और साथ ही साथ मैं पोकरबाजी में भी खेलता हूँ, वहां पर मेरा पूरा फाइनेंशियल ईयर में 40,000 का लॉस हुआ।
तो इस तरीके से जो मेरा टोटल लॉस हुआ वो बीस हजार, तीस हजार, चालीस हजार, यानी कि पूरे साल भर में मैंने नब्बे हजार रुपए का लॉस किया। और मैजिक रमी के अंदर मैंने पचास हजार रुपए का प्रॉफिट किया, लेकिन ओवरऑल मेरा नब्बे माइनस पचास मेरा चालीस हजार रुपए का लॉस हुआ है। और उसके ऊपर से मैंने पंद्रह हजार का टीडीएस भी दे दिया, तो मेरा लॉस हो गया टोटल पचपन हजार का। तो मैं यहाँ गवर्नमेंट से ये पूछना चाहता हूं कि जब एक फाइनेंशियल ईयर में मल्टीपल Online Gaming प्लेटफॉर्म पे मैं खेल रहा हूं और मेरा ओवरऑल जब लॉस हुआ है तो मैं उसके ऊपर टीडीएस क्यों दूंगा? मेरी कोई टैक्स लायबिलिटी लॉस के ऊपर बनती ही नहीं है। ये मुझे अच्छे से समझ आता है कि online gaming, gambling, lottery, casino, इनकी जो भी विनिंग होती है उसका मैं TDS Refund क्लेम नहीं ले सकता। लेकिन इनकम टैक्स का सेक्शन 73 ये भी कहता है कि स्पेकुलेटिव बिजनेस के अंदर मैं एक बिजनेस का लॉस दूसरे बिजनेस के प्रॉफिट से सेट ऑफ कर सकता हूं। शेयर मार्केट में भी ऐसा ही होता है और आपने सुना होगा बड़ी-बड़ी बिजनेस कंपनियां भी ऐसे ही करती हैं कि उनकी एक कंपनी लॉस में चल रही है, दूसरी कंपनी प्रॉफिट में है, तो लॉस वाली कंपनी का लॉस प्रॉफिट वाली कंपनी के साथ सेट ऑफ करते हैं। तो स्पेकुलेशन बिजनेस की जो कैलकुलेशन है मेरे ऑनलाइन गेमिंग की नेट विनिंग पर क्यों नहीं लगनी चाहिए? मैं अगर 10 Online Gaming प्लेटफॉर्म के ऊपर गेम खेल रहा हूं तो मेरे ओवरऑल सारे Online Gaming प्लेटफॉर्म की कैलकुलेशन करके ही तो आप नेट विनिंग निकालोगे। ये तो कोई बात नहीं कि एक Online Gaming प्लेटफॉर्म में मैं प्रॉफिट में हूं, वहां पर आपने मेरे से टीडीएस काट लिया, बाकी गेमिंग प्लेटफॉर्म पे मैं उससे भी ज्यादा लॉस पे हूं तो मेरा आप TDS Refund नहीं दोगे। मुझे तो ये समझ में नहीं आता कि निर्मला सीतारमन जी आप देश की फाइनेंस मिनिस्टर हैं और आप फाइनेंस की इतनी नॉलेज रखती है। अगर मैं ऑनलाइन गेम खेल रहा हूं, पहले तो मैं डिपॉजिट के ऊपर जीएसटी देता हूं और वो भी मल्टीपल टाइम देता हूं। मैंने आज पचास हजार रुपए जमा कराया, उसके ऊपर मैंने जीएसटी दिया और उसके बाद मैंने मान लो दो घंटे बाद चालीस हजार रुपए निकाले और उसके बाद फिर शाम को मेरा फिर खेलने का मन हुआ, फिर मैंने पैसे जमा कराए चालीस हजार रुपए, तो फिर मैं उसके ऊपर जीएसटी दूंगा। और मेरा फिर कल फिर मुझे खेलना है तो फिर मैं उसके ऊपर जीएसटी दूंगा। मतलब एक ही अमाउंट के ऊपर मैं बार बार जीएसटी दे रहा हूं। ये तो भला हो इन गेमिंग कंपनियों का जो मुझसे जीएसटी नहीं ले रही है और हमें जीएसटी के अमाउंट के बदले का प्रोमो कैश दे रही है और हमारे बिहाफ पे गवर्नमेंट को जीएसटी जमा करा रही है। लेकिन सपोज करो इन्होंने फ्यूचर में सबने मिलकर डिसाइड कर लिया कि हम जीएसटी नहीं देंगे, यानी कि हम प्लेयर से ही जीएसटी लेंगे, तो फिर उस केस में मैं क्या करूंगा? मैं आपको बार बार जीएसटी देता रहूंगा और उसके बाद इतना जीएसटी देने के बाद मैं गेम खेलता हूं और उसमें हार जाता हूं, उसके बावजूद मैं आपको टैक्स दे रहा हूं। यानी कि जब मैं ऑनलाइन गेम के अंदर एंटर कर रहा हूं तब भी मैं मल्टीपल टैक्स दे रहा हूं और जब मैं बाहर निकल रहा हूं तब भी मल्टीपल टाइम टैक्स दे रहा हूं। तो इससे बढ़िया आप एक काम करिए ना मैडम, अपना ही मुझे कोई क्यूआर कोड भेज दो ना, मैं सीधा आप ही के पास टैक्स भेज दिया करूंगा। मुझे गेम में पैसे लगाने की जरूरत ही क्या है, क्योंकि मेरा सारा अमाउंट तो टैक्स में ही जा रहा है। मैं इसलिए थोड़ा ना ऑनलाइन गेम खेलने आया हूं कि मैं जो भी पैसा लगाऊंगा और उसे जीतूंगा और सारा का सारा उठा के आपको टैक्स में दे दूंगा। यानी कि खेल मैं रहा हूं और विनिंग आपको दे रहा हूं। गजब की नाइंसाफी है। दोस्तों, जो भी लोग ऑनलाइन गेम खेलते हैं और मेरी इस वीडियो को देख रहे हैं, तो इस बार जब भी आईटीआर आप भरोगे अप्रैल में, मई में, तो एक बार अपने सीए से पूरा ये सिनेरियो डिस्कस कर लेना, मेरी ये वीडियो अपने सीए को दिखा देना।
कि Online Gaming का टीडीएस आपको गवर्नमेंट से कैसे लेना है, वो आपको रास्ता दिखाएंगे। और अगर आपका सीए इस बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं रखता है तो जब भी आप आईटीआर भरोगे तो आप अपने सारे फाइनेंशियल मेरे साथ मेरे व्हाट्सअप नंबर पर डिस्कस कर सकते हो। और मेरा व्हाट्सअप नंबर है 7607605900। लेकिन मुझे सिर्फ व्हाट्सअप करना, कॉल हो सकता है मैं नहीं उठा पाऊंगा क्योंकि मेरा शेड्यूल इतना बिजी होता है, दिन भर वीडियो बनाने और एडिटिंग करने में ही मेरा सारा समय निकल जाता है। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपको सही फाइनेंशियल एडवाइस दे सकूं जिससे कि आपका नुकसान ना हो। और साथ में ही आपके लिए ये एक बेनिफिट है कि अगर आप मैजिक रमी के अंदर खेलते हो, जिसका कि लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप magic rummy dot in website से भी उसको डाउनलोड कर सकते हो। तो मैजिक रमी के पुराने प्लेयर्स के लिए किसी भी तरह की कोई कंसल्टेंसी चार्जेस नहीं है। आपको जो भी फाइनेंशियल एडवाइस चाहिए, आपको आईटीआर भरनी है, वो सब आपका फ्री ऑफ कॉस्ट किया जाएगा। और अगर आप दूसरे किसी गेमिंग प्लेटफॉर्म पे खेलते हो तो वहां से अपने आप टीडीएस सर्टिफिकेट मांगना शुरू कर दो, क्योंकि पिछले तीन क्वार्टर के टीडीएस तो उन्होंने भर दिए होंगे, उसकी रिटर्न जा चुकी होगी। तो अपने टीडीएस सर्टिफिकेट सभी गेमिंग कंपनियों से लेना शुरू करो। अपने एक अप्रैल से इकतीस मार्च के बैंक स्टेटमेंट रेडी रखो, जहां भी आप डिपॉजिट और विड्रॉल करते हो अपने गेम की। और उसके बाद जब आप आईटीआर भरोगे तो मुझे व्हाट्सअप करना अपनी सारी डिटेल्स, मैं आपको एक सही फाइनेंशियल गाइडेंस दूंगा और पूरी कोशिश करूंगा कि आपका टीडीएस का पैसा आपको वापस मिले। तो all the best, happy gaming, happy earning.